हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं अमूल के दही को पतंजलि के दही से। दोनों ही फेमस ब्रांड हैं इंडिया में और दोनों ही मेड इन इंडियन प्रोडक्ट्स हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। दोस्तों, अगर हम दही की बात करें तो दही हम डेली यूसेज में खाते ही रहते हैं। मदर डेयरी का भी दही खाते हैं, हम अपने घर पे भी दही को जमा के खाते हैं, हम अमूल का भी दही खाते हैं और पतंजलि का भी दही खाते हैं। मगर अगर फेमस ब्रांड्स की बात करें तो इंडिया में दो ब्रांड्स अभी सबसे फेमस चल रहे हैं दही के लिए। एक है अमूल का दही, मस्ती दही, और एक है पतंजलि का दही मेड फ्रॉम काउ मिल्क। तो आज के वीडियो हम दोनों को कंपेयर करेंगे और जानेंगे कौन से दही में कितना दम है और आपको कौन सा दही लेना चाहिए। तो सबसे पहले अगर प्राइस की बात करें तो अमूल का दही आता, आता है आपका सत्ताईस रुपये का, पतंजलि का दही आता है आपका थर्टी एट रुपीज़ का। अगर इनके वेट की बात करें तो ये भी चार सौ ग्राम की पैकिंग में है और आपका पतंजलि का दही भी 400 ग्राम की पैकिंग में है। तो इससे चीज़ क्लियर हो जाती है कि आपका पतंजलि का जो दही है वो ग्यारह रुपये महंगा आता है एज़ कंपेयर टू अमूल के दही से, और दोनों का वेट सेम है। अब बाकी चीज़ें अगर हम देखना स्टार्ट करें तो आप एक चीज़ देखेंगे कि अमूल ने ट्राई किया है कि आपका जो ये पैकिंग है ये हंड्रेड परसेंट रिसाइकलेबल प्लास्टिक है, तो आप इसको रिसाइकल करने के लिए डाल सकते हैं तो ये रिसाइकल हो जाएगा। और अगर पतंजलि की बात करें तो पतंजलि ने ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया कि आप इसको रिसाइकल कर सकते हैं या नहीं। तो एक डिफरेंस तो ये पड़ जाता है। अगर बैक साइड में देखें इन्फॉर्मेशन तो आपको मैं सीधा कंपेयर करता हूँ इनकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन से, ताकि आपको सीधा सीधा आइडिया लगना शुरू हो जाए कि दोनों दहियों में किस में दम है। तो आप देखेंगे पहले ये 400 ग्राम की पैकिंग में अमूल का दही और ये भी 400 ग्राम की पैकिंग में है। और अगर इसके इंग्रेडिएंट्स देखें तो पेस्चराइज्ड काउ मिल्क है, मिल्क सॉलिड्स हैं, एक्टिव लैक्टिक कल्चर है। तो लैक्टिक एसिड, लैक्टिक उसका यूज़ होता है दही जमाने के लिए। और अगर इसमें भी देखें तो इस चीज़ में भी, इसमें भी मेंशन किया गया होगा कि ये किस चीज़ से बना है। तो इसमें आप देखें, इसमें पता रखा है pasteurised toned milk, milk solids and active culture. तो दोनों सेम ही ओवरऑल एक सेम ही चीज़ से बना है। अगर इनकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में पढ़े तो आपको एक एक करके दिखाता हूँ। तो अगर आप यहाँ पे देखें इसमें भी हंड्रेड ग्राम के बारे में पता रखा है न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन पर हंड्रेड ग्राम, और इसमें भी हंड्रेड ग्राम पता रखा है। तो अगर एनर्जी लेवल की बात करें तो अमूल में आपको हंड्रेड ग्राम से मिलता है sixty one point five kilo calories, but Amul में आपको मिलता है चौंसठ किलो कैलोरीज का। अगर टोटल फैट की बात करें तो इसमें थ्री पॉइंट वन ग्राम फैट है हंड्रेड के जी में, और इसमें है थ्री पॉइंट टू ग्राम का फैट। प्रोटीन की बात करें तो आप यहाँ पे प्रोटीन देखेंगे, आपको अमूल में मिलता है four point zero gram protein hundred grams में, और प्रोटीन आपको अमूल में, पतंजलि में मिलता है फोर पॉइंट वन ग्राम्स। कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो पतंजलि में फोर पॉइंट सेवन ग्राम कार्बोहाइड्रेट है और अगर इसमें बात करें तो टोटल कार्बोहाइड्रेट 4.7 है। एडिड शुगर की बात करें तो दोनों कंपनियों ने शुगर ऐड नहीं किया, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम के मामले में भी आपको 140 ग्राम्स कैल्शियम मिलता है पतंजलि के दही में, और इसके दही में देखें अमूल के दही में तो आपको मिलता है वन थर्टी एट ग्राम्स। तो आप अगर नंबर वाइज आप देख सकते हैं कौन स्कोर कितना कर रहा है, और आप एक बार वीडियो को पॉज करके अगर पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। दोनों ही दही F S S A I प्रमाणित हैं और उनको अपने नंबर्स मिले हुए हैं। बैक अगर पैकिंग की बात करें तो आप दोनों दही को पैक साइड से भी देख सकते हैं किस तरीके की पैकिंग में आता है अमूल का दही। फ्रंट से भी आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरीके की पैकिंग में आता है। और अगर इनके बेस्ट बिफोर और इन सब की बात करें तो आप ये भी चीज़ यहाँ पे पढ़ सकते हैं, और किस तरीके की टेम्परेचर में आपको इसको रखना होता है वो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं अब वीडियो को पॉज करके। वैसे आपको मैं पतंजलि का भी दिखा देता हूँ, तो पतंजलि में भी आप इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं कहाँ आप इसको कैसे स्टोर करके रखना होता है वो सारी चीज़ें, और किस तरीके की टेम्परेचर में चीज़ों को स्टोर किया जाता है वो सब पढ़ सकते हैं। तो अगर इन्फॉर्मेशन की बात करें न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन वाइज, तो आपका पतंजलि का दही कुछ वैल्यू से थोड़ा सा आगे निकल जाता है अमूल दही से, बट अगर प्राइस की बात करें तो ग्यारह रुपये इसका डिफरेंस पतंजलि और अमूल के दही में पड़ जाता है। अब चलिए दोनों को ओपन करके देखते हैं कि दोनों के दहियों में फ्लेवर्स वाइज, फ्लेवर वाइज और गाढ़ापन किस दही में कितना है। तो यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, ये है अमूल का दही जिसको मैंने अमूल के पैकिंग से निकाला है, और ये है पतंजलि का दही। अगर दोनों का कलर दिखाऊं आपको पास लाके तो आप देख पाएंगे दोनों में वाइटनेस इक्वल है, कोई ऐसा नहीं है कि कम ज़्यादा हो। अगर थिकनेस की बात करूं तो दोनों की थिकनेस एकदम गाढ़ी, आप देखें कितना गाढ़ा है। और ये चीज़ अगर पतंजलि का देखें तो पतंजलि का दही भी बहुत गाढ़ा है। अगर इनके टेस्ट की बात करूं तो मैंने दोनों को टेस्ट किया है। अमूल का दही आपको हल्का सा मीठापन सा लगेगा और ऐसा लगेगा जैसे कि कुछ क्रीमी टाइप का फ्लेवर बनाया गया है। बट अगर पतंजलि की बात करूं तो पतंजलि के दही में ऐसा लगेगा जैसे अगर आपने गांव में अपनी गाय वगैरह रखी हो और उसी के उसी के दूध से सीधा डायरेक्ट दही जमाया हो और उसमें आपने कुछ भी ऐड ना किया हो, तो पतंजलि का दही का टेस्ट वैसा आता है, एकदम नॉर्मल सा टेस्ट आएगा, हल्का सा खट्टापन सा आएगा जैसा गाय गाँव की जो देसी गाय वगैरह होती है उसके दही में आता है। बट अमूल में आपको हल्का सा ऐसा मीठापन सा लगेगा, बट मीठा डाला नहीं गया है, बट दही में हल्का सा खट्टापन नहीं लगता है। तो ओवरऑल इस तरीके के दोनों का दही है। अगर मेरे से पूछेंगे दोनों दही में से मुझे कौन से अच्छे लगे तो मुझे पतंजलि का दही ज़्यादा अच्छा लगा। रीज़न ये था क्योंकि इसके टेस्ट में ऐसा लगता है कि आप शुद्ध गाय का दही का खा रहे हैं। अमूल का भी अच्छा है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि अमूल का भी गाय का ही दही है, बट इसमें हल्का सा मीठापन लगता है। तो आपको जो भी टेस्ट अच्छा लगता हो आप दोनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं। दोनों ही दही बहुत फेमस ब्रांड से आते हैं, ये आता है अमूल के एंड से और ये आता है आपका पतंजलि के एंड से। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको आइडिया लग गया होगा कि दोनों में दहियों में कौन कितना डिफरेंस है और कौन सा दही कितना बेस्ट है। अगर आपको दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।